हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। और हम लोग बाल विकास शिक्षा मनोविज्ञान में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक बाल विकास को देख रहे थे, जिसमें हम लोगों ने शैशवावस्था को कंप्लीट किया था, कर दिया था। जो लड़का छुआ जो छोटा रहता है उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था। उम्मीद है आप लोग भी पढ़ लिए होंगे। और उसके बाद जब जो शैशवावस्था बीतती है तो फिर बाल्यावस्था आती है, उसके बाद किशोरावस्था आती है। तो अगला जो चरण है हमारा बाल्यावस्था और किशोरावस्था पर रहेगा कि बच्चे बाल्यावस्था में कैसे होते हैं, उसका उपनाम क्या है, कैसे विकास होता है, संज्ञानात्मक विकास क्या है, सामाजिक विकास कैसे होता है, स्कूल में जब प्रवेश करता है तो कैसा होता है। क्योंकि बच्चों को पढ़ाना है आपको, उन्हीं बच्चों को पढ़ाना है शैशवावस्था से लेकर आपका किशोरावस्था तक, तो, तो आपको बच्चों के बारे में जानना तो पड़ेगा ही। तो चलिए आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग बाल्यावस्था को, क्योंकि हम लोग किशोर शैशवावस्था देख लिए थे। देखिए जो बाल्यावस्था है, ये जो बाल्यावस्था है कब से चालू होती है, तो देखिए पाँच से या तो छः से बारह तक या तो तेरह तक, ठीक है, याद रखिएगा पाँच साल से चालू हो जाती है और आपका बारह साल तक चलती है सामान्य रूप से। तो याद रखिएगा बाल्यावस्था के ये आपका क्या है, एज है। उसके बाद देखिए इसके कई उपनाम हैं, तो ये उपनाम जो है वो आपके पेपर में पूछे जाते हैं। बाल्यावस्था को और किस नाम से जानते हैं, ऐसे करके जैसे आपसे पूछेगा कि आपका प्रारंभिक स्कूल की अवस्था कौन सी है, तो प्रारंभिक स्कूल जो प्रारंभिक स्कूल करता है तो वो बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था यानी किशोरावस्था से चालू कर देता है। मेन जो वह फर्स्ट क्लास में वो जब जाता है तो वो बाल्यावस्था में होता है। ओके, पाँच चार पाँच साल का बच्चा, ठीक है। तो देखिए आरंभिक विद्यालय की आयु के नाम से जानते हैं, औपचारिक शिक्षा यहाँ से उसकी चालू हो जाती है। अभी वो एल के जी यू के जी में जाता है, प्ले स्कूल में जाता है, बट मगर अगर पहली दूसरी वगैरह बात करें, फर्स्ट स्टैंडर्ड सेकंड स्टैंडर्ड, तो वो आपका जो बाल्यावस्था आता है तब से वो स्टार्ट करता है। इसलिए औपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा की अवस्था इसको कहते हैं, ठीक है। साथ साथ अब देखिए आरंभिक विद्यालय, विद्यालय आरंभ करता है यहाँ पर, उसके पहले वो क्या करता है, प्ले स्कूल में जाता है, बुक वगैरह नहीं ले जाता है, इसी जाता है, खेलता है, आता है मस्त, ठीक। तो याद रखिएगा ये हो गया उपनाम। उसके बाद देखिए गंदी अवस्था है, आप लोगों ने ऐड देखा होगा, ठीक है, कि कीचड़ मतलब जो दाग है, दाग लग जाए खुशियों के लिए तो दाग अच्छे हैं, वो जो दाग है वो बाल्यावस्था के हैं, उसको परवाह नहीं है, उसको धोना नहीं है, बिंदास गंदा करता है और आता है, ठीक है। तो कीचड़ की अवस्था बोलते हैं। उस जब जाएगा तो कीचड़ देखेगा वहां लौटना चालू, बारिश होगा वहां भीजना चालू, उसको ये परवाह नहीं है कि मेरे कपड़े गंदे हो रहे हैं। अगर मान लीजिए कुछ खवा दोगे तो पूरा हाथ मुँह पूरा गोड़ हाथ में लगा देगा, तो धोना तो मम्मी को पड़ता है। तो याद रखिएगा, आप ऐसे याद रखिएगा बाल्यावस्था जो है वो कैसी अवस्था होती है, गंदी अवस्था कहलाती है। क्योंकि ऐसे याद रखिएगा अगर खुशियों के लिए दाग है तो दाग अच्छे हैं, ठीक है, दाग कैसे है, दाग अच्छे हैं। और ये दाग अच्छे हैं वाला ऐड में आप देखोगे तो जो बच्चा होता है, जो लड़का होता है, वो बाल्यावस्था में ही होता है। ओके, उसके बाद देखिए स्फूर्ति की अवस्था, इतना चंचल, चंचलता तो थोड़ी कम होती है, स्फूर्ति बहुत रहती है उसमें ना, बहुत चंचल रहता है, स्फूर्ति रहती है, भागता दौड़ता रहता है दिन भर इधर से उधर, जो बड़े बुजुर्ग लोग हैं जो काम दे दो वो करवा लेते हैं, ठीक है, बेटा पानी ले आ, बेटा खाने ले आ, दस बार दौड़ाते, बहुत स्फूर्ति रहता और हाथ छुड़ा छुड़ा के भागते रहता है, तो बाल्यावस्था की अवस्था है। याद रखिएगा स्फूर्ति की अवस्था भी कहते हैं, जिन्हें जीवन का अनोखा काल के नाम से भी जानते हैं। ये जीवन का बहुत ही अनोखा काल है, ठीक है, याद रखिएगा बाल्यावस्था जो है सीखने की भी अवस्था होती है, अनोखा काल भी है, ठीक है। शैशवावस्था थोड़ी कम होती है बट अनोखा काल कहते हैं, क्योंकि ये जो जो बालक है वो कैसा होता है, स्कूल में प्रारंभ कर, स्कूल जाना प्रारंभ करता है और स्कूल में बहुत सारी चीज़ें सीखता है, तो अनोखा काल है। उसका निर्माणकारी अवस्था, इसी में बालक के मन में हम लोग जो भर देते हैं वो भी आ जाता है। शैशवावस्था में बताए थे, शैशवावस्था बाल्यावस्था बहुत नाजुक अवस्था होती है, याद रखिएगा, ये आपका निर्माणकारी अवस्था है। मूर्त चिंतन की अवस्था, ये क्या है आपका, देखो तो मूर्त चिंतन अगर हम बोल रहे हैं, ठीक, तो मूर्त चिंतन कहने का मतलब है, देखो सबसे पहले मैंने शैशवावस्था में बताया था अमूर्त चिंतन करता है। अमूर्त चिंतन यानी जब चिंतन होती है, देखो मूर्ति समझना है, ऐसे मूर्ति, मूर्ति बना, ठीक है, आपके दिमाग में, यानी मूर्त चिंतन है। अगर आप चिंतन कर रहे हो मूर्ति नहीं बन रहा उसका, तो क्या अमूर्त है। जब शैशवावस्था में बालक होता है तो मान लीजिए आपने सेब कहा तो सेब का चित्र उसके दिमाग में नहीं बन रहा है, तो क्या होगा, वो अमूर्त चिंतन। मगर जैसे आप बाल्यावस्था पहुंचेगा, आप उसने उसको कहा सेब, तो उसके दिमाग में जो है वो सेब का प्रतिबिंब बन जाएगा, वो हो गया मूर्त चिंतन। तो मूर्त चिंतन प्रारंभ हो जाता है बाल्यावस्था से। शैशवावस्था में ऐसा नहीं होता है, बाल्यावस्था से ये चिंतन प्रारंभ होता है। उसके बाद आगे बढ़ते बढ़ते तार्किक चिंतन, उसके बाद उसके बाद अमूर्त चिंतन वगैरह पे आ जाता है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिएगा मूर्त चिंतन स्टार्ट होता है, मूर्त चिंतन या तार्किक जो चिंतन है वो स्टार्ट कर देता है। साथ साथ खेल की अवस्था है, जैसे मैंने बताया इस, इस समय ये सारे प्रकार के, ऐसे कोई भी खेल नहीं है जो नहीं खेलता है, तो खेल की अवस्था है, जो खिला लो उसको। इसी समय से बच्चे को ना सचिन तेंदुलकर, ठीक है, उसके अलावा मैरी कॉम, इसी समय से बनाना चालू कर देते हैं। इस समय थोड़ा थोड़ा मोटिवेट करते करते आगे क्या करते हैं, बनाना चालू करते हैं। तो याद रखिएगा खेल की अवस्था भी है। टोली और समूह की अवस्था, अपना टोली बना लेता है, गैंग बना लेता है, ठीक है, याद रखिएगा कैसे बना लेता है, गैंग, गैंग बना लेगा, टोली बना लेगा, ठीक है, टोली में घूमेगा, ग्रुप बना लेगा, ग्रुप के साथ घूमेगा, उस घूमेगा, लड़कों लड़का का ग्रुप हो जाता है, लड़कियों लड़के का ग्रुप हो जाता है, याद रखिएगा। तो टोली की अवस्था भी कहते हैं, ग्रुप या समूह की अवस्था भी कहते हैं। वैचारिक क्रिया कर, की अवस्था है, वैचारिक क्रिया मतलब विचार करने लगता है, उसको विचार करके क्रिया करता है, तो वैचारिक क्रिया, क्रिया की अवस्था भी कहते हैं। ये इसके उपनाम है, थोड़ा आपको याद रखने, ठीक है, एक बार देख लो। आरंभिक विद्यालय, विद्यालय जाता है, आरंभ करता है। फिर गंदी अवस्था है, चूंकि दाग अच्छे हैं, उसका स्फूर्ति है, स्फूर्ति तो है बाल्यावस्था में होती ही है। जीवन का अनोखा काल है, निर्माणकारी अवस्था है, मूर्त चिंतन करने लगता है, ठीक है। उसके बाद खेल की अवस्था है, टोली की अवस्था और वैचारिक चिंतन की अवस्था है, ओके। इसके बाद देखो तो, इसके बाद देखिए रॉस क्या बोलते हैं, बाल्यावस्था छद्म परिपक्वता की अवस्था है, छद्म रूप से परिपक्व हो जाता है। छद्म रूप से परिपक्व होने का मतलब है, ठीक है, छद्म रूप से परिपक्व होने का मतलब है, देखिए छद्म से परिपक्व मतलब वो मैच्योरिटी को शो करेगा कि वो मैच्योर हो गया, ठीक है, मगर मैच्योर नहीं होता है। ओके, छद्म परिपक्वता मतलब वो मैच्योर नहीं हुआ है, मैच्योर लगेगा कि हाँ, ऐसी बड़ी बड़ी बातें करेगा। जैसे देखना बच, जो छोटे बच्चे होते हैं हाँ हाँ मामा दादी माँ ऐसे बोलते हैं हम लोग संबोधन में, वो ऐसी बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि संबोधन में कि करेंगे, हम लोग बोल देते हैं हाँ ठीक है दादी माँ, हाँ अम्मा, ऐसे ही होना चाहिए, एकदम बड़ी बड़ी बातें। तो वो जो है छद्म परिपक्वता की अवस्था कहते हैं। मिथ्या मतलब मिथ्या हो गया है, परिपक्व नहीं हुआ है, मैच्योरिटी शो करता है कि हाँ मैं हो गया हूँ। ऐसे कभी कभी देखना बालक लोग मेरा मेरा मम्मी मेरा शादी करवा दो ऐसे बोल देते हैं, ठीक है, और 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 बड़ा बड़ा भाषण भी देने लगते हैं, तो मैच्योरिटी शो करने लगता है बट होता नहीं है। छद्म परिपक्वता बोलते हैं, किसने बोला है? रॉस ने कहा है, ठीक है। किल प्रैक्टिस क्या बोलते हैं? बाल्यावस्था प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण की अवस्था है, प्रतिद्वंद चलते रहता है, ठीक है, समाज के साथ। देखिए छद्म जैसे मैंने बोला उसका परिपक्व, ठीक, और एक होता है अपरिपक्व, ये दोनों में अंतर आप समझिए। परिपक्व हो गया यानी समाजीकरण का हो गया, उसका समाजीकरण हो गया, मगर समाजीकरण अभी नहीं हुआ है तो क्या हुआ? प्रतिद्वंद्वात्मक यानी द्वंद्व चल रहा है, लड़ाई चल रही है। बाल्यावस्था में वो समाजीकरण, समाज के प्रति समर्पित या समाजीकरण होने की प्रक्रिया में है, अभी हुआ नहीं है, तो अभी वो कैसा है? छद्म है, अपरिपक्व है, मगर सो कैसे कर रहा है? परिपक्व जैसे, इसीलिए उसका कैसा द्वंद्व चल रहा है, अंतर्द्वंद्व कि परिपक्व हूँ और परिपक्व नहीं भी हूँ, तो अंतर्द्वंद्वात्मक प्रतिद्वंद्वात्मक समाजीकरण की प्रक्रिया है। समाज में जो मैच्योर लोग हैं, जो मैच्योरिटी है वो आनी चाहिए, मगर अभी हुआ नहीं है, इसीलिए अंतर्द्वंद्व चलते रहता है। बाल्यावस्था कैसा है? प्रतिद्वंद्वात्मक, मैंने द्वंद्व यानी लड़ाई चलते रहता है कि मैच्योर है, मैच्योर है कि नहीं है। ओके ओके, तो इसको याद रखिएगा। गिल प्रैक्टिस बोलते हैं। कार्ल एंड ब्रूस क्या बोलते हैं? बाल्यावस्था जीवन का अनोखा काल, ठीक है, याद रखिएगा, जीवन का अनोखा काल बाल्यावस्था को कहते हैं। ये पूछा जाता है कि अनोखा काल किसने कहा है, किसने कहा है? तो कॉल एंड ब्रूस ने कहा है। किसने कहा है? ठीक, जीवन का अनोखा काल, अनोखा अनोखा काल। ओके, तो जीवन का अनोखा काल किसने कहा है? कॉल एंड ब्रूस ने कहा है। स्ट्रेंथ क्या कहते हैं? ऐसा कोई खेल नहीं है जिसे बालक न खेल सकता हो इस उम्र में। मैंने बताया, पहले बताया कि खेल की अवस्था भी किसको कहते हैं? बाल्यावस्था को ही कहते हैं। ओके, याद रखिएगा। स्ट्रेंथ क्या कहते हैं? ऐसा कोई भी खेल नहीं है जो बच्चा उस समय नहीं खेल सकता जब वो बाल्यावस्था में है। कुछ भी खिला लो वो खेल लेगा, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। उसके बाद देखो मुख्य विशेषताएं क्या है। तो मुख्य विशेषताओं की बात करें तो मानसिक विकास की दर जो है वो धीमी हो जाती है, ठीक है। मानसिक विकास यानी जो उसका दिमाग का जो बुद्धि का विकास है वो थोड़ा स्लो हो जाता है बाल्यावस्था में। ऐसा नहीं है कि वो हमारा जो बच्चा है जो वो गधा हो गया है। शैशवावस्था में थोड़ा सा वो क्या होता है, उसकी जो दिमागी विकास है वो थोड़ा तेज होता है, ठीक है, जल्दी कैप्चर करता है चीज़ों को। मगर बाल्यावस्था में उसकी बुद्धि क्या हो जाती है, थोड़ी स्लो हो जाती है। ये सामान्य प्रक्रिया है, याद रखिएगा। मानसिक विकास कैसी हो जाती है कि दर धीमी हो जाती है, उसके बाद देखिए व्यवहार में चंचलता थोड़ी सी कम हो जाती है। क्या हो जाती है? कम हो जाती है। मैंने बोला ना शैशवावस्था में थोड़ा सा ज़्यादा चंचल रहेगा, ठीक है, स्फूर्त स्फूर्ति रहेगी, चंचलता थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए संवेग, तर्क, स्मरण, चिंतन में मनन करने लगता है। देखिए पहले क्या होता है, ये सब इसके गुण विकसित नहीं हुए हैं तो शैशवावस्था में, मगर उसके बाद वो कार्य कारण में अंतर समझने लगता है कि कार्य क्यों कर रहा हूँ, कार्य इस करूँगा तो क्या होगा, उसका परिणाम क्या होगा। जैसे पहले छोटा था बच्चा तो सांप को छू देता था, आगी में चला जाता था, तो उसको पता नहीं था कि कार्य का कारण का प्रभाव क्या पड़ेगा, मगर अभी जो है उसको रीज़न पता चल जाएगा, अगर मैंने सांप को छुआ तो वो काटेगा, ठीक है, आग में हाथ जाएगा तो जल जाएगा। तो कार्य कारण में अंतर स्पष्ट कर लेता है और संवेग, तर्क, स्मरण में नियंत्रण आपका थोड़ा सा उस पर कंट्रोल हो जाता है। उसको बार बार वो रोता नहीं है, उसको ज़्यादा ही मारोगे तब जाकर रोएगा, ठीक है, डांटोगे तो पहले क्या है, आप बस डांट दो तो रोना चालू, तो संवेगों में वो क्या करता है, नियंत्रण स्थापित कर लेता है, ठीक है। तो याद रखिएगा संवेग में क्या करता है, संवेग, तर्क, चिंतन करता है और नियंत्रण स्थापित कर लेता है। पर निर्भरता अभी भी इसमें होगी। पर निर्भरता होने का मतलब है पहले भी शैशवावस्था में थी, अब थोड़ी कम हो जाती है मगर रहती है। बाल्यावस्था में भी पर निर्भर रहेगा ही रहेगा, ओके। जैसे शर्ट बंद करने के लिए हो गया, कपड़े पहनाने के लिए हो गया, तो बालक बोलता है कि मम्मी ऐसे कर दो, तो पर निर्भरता कहीं ना कहीं उसमें रहती है। हाँ, पूरी शैशवावस्था की अवस्था की अपेक्षा जो होती है थोड़ी सी कम होती है, ठीक है। उसके बाद देखिए तो उसके बाद एक कार्य, ये भी मैंने बताया, कार्य और कारण में क्या करने लगता है, संबंध स्थापित कर लेता है, यानी कार्य जो है क्यों किया जा रहा है, कार्य और कारण, कार्य और कारण में क्या करता है, अंतर स्पष्ट करता है, कार्य आखिर क्यों किया ही जा रहा है। तो याद रखिएगा कार्य और कारण में अंतर कर लेगा कि मेरे को ये काम करना चाहिए, इस काम का ये परिणाम होगा, ये काम नहीं करना चाहिए, इससे क्या होगा, हानि होगी। तो कार्य कारण में अंतर स्पष्ट कर लेता है, ये मुख्य विशेषता है, थोड़ा याद रखिएगा बाल्यावस्था की, यहीं से स्टार्ट हो जाता है, उसके बाद तो रहता ही है, है ना, कंटिन्यू किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था में तक रहता है ये सब। उसके बाद और देखिए विशेषताएं, रचनात्मक कार्य करना सीख जाता है। रचनात्मक मतलब नए नए कार्य करता है, उड़ूं जुड़ूं जो भी मन का आएगा वो करेगा, ठीक है, रुकेगा नहीं, तो वो रचनात्मक कार्य करना सीख जाता है बाल्यावस्था में। साथ साथ सामाजिक और नैतिक वृद्धि होने लगती है, समाज के प्रति और आपका बुद्धि जो है उसका वो सब बढ़ने लगता है। समाज के प्रति माता पिता को रिस्पेक्ट देता है, समाज को कदर करता है, स्कूल में उसके व्यवहार बदल जाते हैं, टीचर को देखता है, समझता है। तो याद रखिएगा समाजीकरण का इसका विकास होता है, किसका विकास होता है, समाजीकरण का। समाजीकरण का विकास होता है, समाज और नैतिकता में में वृद्धि होती है। उसको क्या होता है, समाजीकरण सीखने लगता है। जैसे जैसे आपको उन्हें शैशवावस्था होता है, स्टार्टिंग में जो बच्चा होता है सामाजिक रूप से शून्य होता है, धीरे धीरे समाजीकरण, मम्मी को पहचाना, फिर घर परिवार को पहचाना, फिर आस पड़ोस को पहचाना, धीरे धीरे बाल्यावस्था आते आते तक समाजीकरण का पूरा विकास होता है। वो समझ जाता है कि किसके साथ कैसा व्यवहार करना है और कौन मेरा क्या है, ठीक है। उसके बाद देखिए संग्रहण की प्रवृत्ति पाई जाती है। देखिए आप लोग अपना बचपन याद कीजिए या फिर अभी जो होंगे उसको भी याद कीजिए, क्योंकि बचपन से जो आपका बाल्यावस्था है वहाँ से हल्की मेमोरी जो है आपको याद रहती होगी। शैशवावस्था तो नहीं रहता है मगर बाल्यावस्था से आपको याद होगा। बचपन में आप कुछ भी ठीक है। जैसे पुरुष लोग हो गए जो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कार्ड आता था बचपन में, छोटा छोटा कार्ड, ठीक है, भगवान वाला, उसको संजोते थे। जो किंची है तो जो गोली आता था जिससे खेलते हैं कंचा, उसको संजोते। कुछ भी जो है आपका महिला लोग पत्थर को है वो ऊपर ऐसे ऐसे करने वाला संजो के रखते थे। उनके बॉक्स में देखोगे तो पेन पेन मांग मांग के उनका पेंसिल पेन सबको भर ले रहेंगे बैग में, भाई बहन का भी छीन कर रख लेते हैं, तो वो संग्रह करते हैं अपना जुटा। और क्या क्यों कर रहे हैं, तो ऐसे ही कर रहे हैं, ठीक है। छीनोगे तो रोएंगे, मगर वो संग्रह करते रहते हैं, सबका पेन को पेंसिल को छीन के रख लेंगे, सबके जो कलर वाले पेंसिल है उसको सबके छीन के रख लेंगे। तो सबको संग्रहण करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। याद रखिएगा, संग्रहण, संग्रहण की प्रवृत्ति बाल्यावस्था का गुण है। बाल्यावस्था का गुण क्या होता है? संग्रहण करना होता है। संग्रहण करना बाल्यावस्था का एक गुण है, ठीक है। बाल्यावस्था में संग्रहण की प्रवृत्ति पाई जाती है। बच्चा जो है संग्रहण बहुत करता है, बहुत हर चीज़ों को जो उसको अच्छी लगती है सबको सजो सजो के अपने, देखना उसका ड्रॉज में उसके बॉक्स में सब पड़े रहेंगे, ठीक है, एक से एक चीज़ पड़ी रहेगी जी, बिना मतलब का पड़ा रहेगा, ठीक है। फिर मम्मी आती है, फिर मारती है, फिर उसके बाद देखिए यौन ऊर्जा जो सुसुप्त होती है, थोड़ा सा इसको देखिए, यौन ऊर्जा के बारे में थोड़ा मैं अलग से स्लाइड में बता दूँ आपको। देखिए तो ये एक आपका हो गया शैशवावस्था, शैशवावस्था। उसके बाद ऐसे आप लिस्ट बना लेना, बाल्यावस्था और एक होगा किशोरावस्था, किशोरावस्था। ध्यान दीजिए, शैशवावस्था में जो यौन आपका ऊर्जा है वो क्या होती है, वो जागृत रहती है, होती है, ठीक है। मैंने बताया था आपको, जो बालक होता है माँ के प्रति अधिक अधिक लगाव लगाव देखता है, और जो बालिका होती है वो पिता के अधिक की ओर अधिक लगाव देखती है। उसे बाल्यावस्था में जो होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है। आपका जो यौन आपका ऊर्जा है या फिर यौन जो इच्छा है वो क्या होती है, सुषुप्त अवस्था में रहती है, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे बाल्यावस्था में बालक और बालिका में बहुत लड़ाई होती है, ठीक है। बालक और बालिका में बहुत लड़ाई होगा, भाई बहन जो होंगे ना मरते तक मारेंगे एक सबसे, झोटा वोटा बाल वो सब खींच के लड़ते रहते हैं। तो बालक और भाई बहन आपके होंगे तो आप लोग भी इसको महसूस करते हो, बहुत बचपन में बाल्यावस्था में बहुत लड़ाई होती है, ठीक है। अपने भाई बहन में हो गया, लड़का लड़की में हो गया, क्लास में हो गया। और जो बालक बालक होते हैं ना, बालक और बालक या फिर बालिका बालिका और बालिका, बालिका और बालिका, ये दोनों दोनों जो है ग्रुप बना लेंगे अपना, बालक बालक का गैंग बन जाएगा। इसीलिए मैंने बोला आपका गैंग की झुंड की अवस्था होती है, ठीक है, टोली की अवस्था होती है। तो बालक और बालक क्या करना है, अपना समूह बना लेंगे। उसके बाद क्या है, बालिका बालिका क्या करना है, अपना समूह बना, और बालक बालिका जो है आपस में लड़ने लगते हैं, क्योंकि यौन यौन जो ऊर्जा होती है, यौन जो इच्छा होती है क्या होती है, सुसुप्त रहती है। और उसके बाद जैसे ही किशोरावस्था आती है तो ये यौन ऊर्जा या यौन इच्छा जो होती है ये क्या होती है, फिर से जागृत हो जाती है, तेज हो जाती है, ठीक है। तो ये आपका किशोरावस्था है, ठीक है। उसके बाद पढ़ाई चौपट हो जाता है, ठीक है। देखो शैशवावस्था क्या होती है, यौन ऊर्जा होती है, ठीक है, माँ की ओर लगाव होता है, पिता की ओर लगाव होता है, ठीक है, फैमिली की ओर लगाव होता है, ठीक है। बच्चा रोने लगता है अगर दूर आपको उसको ले जाओगे तो। बाल्यावस्था में कैसा होता है, सुसुप्त अवस्था में होती है, न्यूट्रल होता है, कहते हैं यौन ऊर्जा की बात कर रहे हैं।
यौन ऊर्जा या यौन इच्छा। उसके बाद देखिए किशोरावस्था में क्या होती है, तो ये क्या होती है, ये तीव्र होती है, ये आपका किशोरावस्था में। तो तीन आपको तीनों अभी अभी याद रख लेना, ठीक है। इसके बाद वापस आते हैं, ठीक है। यौन ऊर्जा क्या होती है, सुसुप्त यानी निष्क्रिय अवस्था में रहती है। साथ ही रुचियों में परिवर्तन होता है, अभिरुचि जो परिवर्तन होता है, उसकी जो रुचियां हैं बदलती हैं। पहले उसको कुछ और पसंद था, अभी कुछ और पसंद आता है, तो रुचियां बदलते रहती हैं। उसकी रुचियां जो होती हैं बच्चों की क्या होती है, बदल जाती है। पहले आपको मान लीजिए उसको नमकीन पसंद था, मीठा पसंद था, तो अभी दूसरा कुछ पसंद आ जाएगा। पहले वो आपका सेब खाता था तो पहले फल खाता था तो फल नहीं खाएगा, कुछ और चीज़ खाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा रुचियों में परिवर्तन बाल्यावस्था में आता है, ठीक है। और देखिए बहिर्मुखीपन आने लगता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, यही प्रश्न आया हुआ है कि कौन से एज में बच्चों में बहिर्मुखी यानी एक्सटर्नल जो आपका रिप्रेजेंटेशन है वो आता है। तो बहिर्मुखिता जो आती है वो बाल्यावस्था में आती है। इंट्रोवर्ट जो होता है वो शैशवावस्था में रहेगा, ठीक है। और उसके बाद किशोरावस्था में तो जैसे आपका मन है वैसा रह सकते हो, क्योंकि दिमाग अच्छे से खुल जाता है। बाल्यावस्था में कैसा रहता है, वो पूरा एक्सपोज रहता है आपके सामने, ठीक है, और ओपन ऊपर से आगे आगे से बोलेगा। तो बहिर्मुखता कब आती है, आने लगती है, तो याद रखिएगा बाल्यावस्था में आती है। ये आता है क्वेश्चन। ये अलग बात है कि बच्चा वो रहना चाहता है कि नहीं, कई लोग चुपचाप रहने लगते हैं, ठीक, मगर बाल्यावस्था में बहिर्मुखता आती है, यानी वो अपने आप को एक्सपोज करने लगता है, बार बार आपको बताने लगेगा, ठीक है। तो बाल्यावस्था में क्या आएगा, बहिर्मुखिता आने लगती है। चोरी करना और झूठ बोलने की आदत आ जाती है। उस समय बच्चे को थोड़ा दिमाग आ जाता है और वो क्या करता है, अपने हित के लिए वो चोरी करने लगता है, ठीक है, झूठ बोलने लगता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, जैसे आप ऐसे याद रखें, जैसे कन्हैया को याद रखें, जो कान्हा थे, कृष्ण जी थे, कृष्ण जी बचपन में जब बाल्यावस्था में थे तो माखन चुराते थे, और माखन चुरा के उन्होंने यशोदा जी से कहा कि मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, भोर भई गैयन के पाछे मोही दिन भर पठायो। तो ऐसे आपका याद रख सकते हैं कि जो कन्हैया है वो बाल्यावस्था में ही झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। तो झूठ बोलना, चोरी करना, ठीक है, और अपना ग्रुप बना लेना, ऐसे आप कृष्ण जी को भी याद करके आप बना सकते हैं। तो कृष्ण जी ने अपने टोली बना ली थी और चलो रे चलो माखन खा के अपने घर में चोरी कर रहे हैं, बताइए, ठीक है, कोई अपने घर में कैसे चोरी करता है। तो यशोदा जी के घर में ही चोरी कर रहे हैं, साथ साथ और जो पड़ोसी लोग हैं वहाँ भी चोरी कर रहे हैं, खिला रहे हैं एक्चुअली में आप जो उनके फ्रेंड है, दोस्त हैं, जो सुदामा लोग हैं। तो ये आपको याद रखना है कि ये चोरी करने का, वो झूठ बोलने की आदत जो है वो कब आती है, बाल्यावस्था में आती है। इसको ठीक किया जाता है, ठीक है, आपका इसको ना ठीक कर करके क्या करते हैं, शैशवावस्था ठीक करते थे। यही जो है अगर ठीक नहीं किया गया तो ठीक नहीं किया गया तो आगे भी आदत बन जाती है, और फिर आगे आदत बन जाती है तो फिर ये कंटिन्यू जीवन में ये हो जाता है, इसके इससे दूरगामी जो है परिणाम अच्छे नहीं होते हैं। तो इसी जो प्रवृत्ति है इसको ठीक किया जाता है, ठीक है, प्यार से ठीक किया जाता है, समझा कर ठीक किया जाता है, ठीक है, दंड देकर भी ठीक किया जाता है, ठीक है। बाल्यावस्था में काफ़ी दंड दिया जाता है, ठीक है। कहावत है कि शैशवावस्था पुचकार का होता है, बाल्यावस्था डांट का होता है, और जो किशोरावस्था होता है वो फ्रेंड का दोस्तों का होता है। तो इस तरह से पेरेंट्स का भूमिका होती है। तो आपका शैशवावस्था जो होती है वो प्यार से पुचकार के समझाते हैं, बाल्यावस्था में डांट कर समझाते हैं, और किशोरावस्था में जो है पेरेंट्स की बात करें वो कैसे सिखाते हैं, तो वो आपका कैसे सिखाते हैं, तो वो आपका फ्रेंड बनके एज ए दोस्त बनकर सिखाते हैं। तो याद रखिएगा, चोरी करने की, झूठ बोलने की आदत आ जाती है। साथ साथ भाई बहन में झगड़ा, मैंने अभी भी बताया कि जो भाई बहन जो होते हैं वो आपस में झगड़ा करते हैं, ठीक है, ठीक, आपका जो जेंडर अगर डिफरेंस आ रहा है तो क्या होगा, आपस में लड़ाई होना तय है, ठीक है, क्योंकि यौन जो ऊर्जा होती है सुसुप्त होती है, तो ये लोग लड़ते हैं, बहुत लड़ते हैं, ठीक है। निरुद्देश भटकने की प्रवृत्ति है, आप देखना थोड़ा बाल्यावस्था में बच्चों को, ठीक है, वो बिना मतलब का भटकते रहते हैं, घूम के कहाँ गए थे, कहीं नहीं, ऐसे ही घूम रहे थे, तो बिना मतलब का भटकते रहते हैं। तो भटकने का बिना मतलब का भटकने का आदत जो है वो बाल्यावस्था में आती है, ठीक है। इस आदत को भी कंट्रोल करना होता है, नहीं तो किशोरावस्था फिर बड़े होते तक घूमने का आदत बन जाता है। तो किशोरावस्था सॉरी बाल्यावस्था में निर, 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 बिना उद्देश्य के भटकते हैं और क्या करते हैं, साथ साथ उसको कलेक्ट करते हैं, सामान को बिना को संग्रहण करते हैं, ठीक है। तो ये जो गुण है ये आपके बाल्यावस्था के हैं, आपको याद रखने हैं, ठीक है। कौन कौन से, ठीक, एक बार मिटा देते हैं जी, ठीक। देखो तो पहला तो रचनात्मक कार्य सीखता है, ठीक है, नए नए कार्य सीखता है, सामाजिकता नैतिकता में वृद्धि होती है, सामाजिकरण उसका होने लगता है धीरे धीरे, साथ साथ समाज में वो घुलने मिलने लगता है, ठीक है। संग्रहण की प्रवृत्ति पाई जाती है, संग्रहण करता है और बिना मतलब का घूमता है, बिना मतलब का, ठीक है, तो बिना मतलब का घूमता है। यौन ऊर्जा सुसुप्त रहती है, निष्क्रिय रहती है, रुचियों में उसका परिवर्तन होता है, उसकी रुचियां बदलती है, ठीक है। साथ साथ देखिए बहिर्मुखीपन आने लगता है उसके में, उसका जो व्यवहार है वो कैसा होता है, एक्सटर्नल है, एक्सपोज करने वाला होता है। साथ साथ आपका चोरी करने का, झूठ बोलने की आदत आ जाती है, साथ साथ आपका भाई बहन में झगड़ा होने लगता है और लास्ट में आपका बिना उद्देश्य के घूमता है, जैसे मैंने बताया, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद देखो तो इसके बाद बाल्यावस्था में शारीरिक विकास कैसा होता है, ठीक है, जो पाँच या छः साल से जो बच्चा है, बारह या तेरह साल में जो बच्चा बढ़ता है तो उसका शारीरिक विकास कैसा हुआ, तो थोड़ा देखिए, आरंभ में जो होता है बालक बड़े होते हैं, जो शैशवावस्था जो क्रॉस होती है तो बालक क्या होते हैं, बड़े होते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। और जो बालिकाएं होती हैं वो क्या होती है, छोटी होती हैं। मगर जैसे ही बाल्यावस्था बीतता है, अंतिम पड़ाव पर आते हैं, यानी ग्यारह बारह साल में आते हैं, तो कई लोग बोलते हैं कि अरे लड़का ठीक ना रह गया रे हमारा, जो लड़के होते हैं, तो याद रखिएगा जो बालक होते हैं वो छोटे हो जाते हैं, मतलब उनकी जो वृद्धि होती है वो थोड़ी सी वो कम होती है, ठीक है। मैंने आपको अभिवृद्धि बताई थी, अभिवृद्धि मतलब शारीरिक विकास, तो अभिवृद्धि है जो वो थोड़ी स्लो हो जाती है और बालिकाएं एकदम खिंचाती है, एकदम आपका क्या हो जाए, लंबी होंगी। तो उसके बाद जैसे किशोरावस्था आएगा, किशोरावस्था में लड़के एकदम बढ़ेंगे और लड़कियां फिर क्या हो जाएंगी, वो कम हो जाती है, यानी जो लड़कियां हैं यानी बच्चियां हैं वो बाल्यावस्था में ज़्यादा बढ़ती है, ठीक है, किशोरावस्था में थोड़ा कम बढ़ती है, ठीक है। ये सामान्य प्रचलन है, ठीक है, जेनेटिक भी आता है, कई बार जेनेटिक भी होता है, तो ये सामान्य अवस्था की बात कर रहे हैं। आरंभ में बालक बड़े होते हैं, बाल्यावस्था कंप्लीट होते होते तक वो क्या हो जाते हैं, वो छोटे हो जाते हैं, किससे, बालिकाओं से, अगर सेम सेम आपका उम्र के बालक है तो। उसके बाद अंत में देखो बालक छोटे और बालिकाएं बड़े। हृदय जो होता है सौ, आपका हृदय एक मिनट में सौ बार कंपन करता है, सौ बार धड़कता है। थोड़ा इसको भी अगर आप याद रखें तो देखो तो यहीं पर मैंने बताया भी है पहले, फिर भी आपका एक सॉरी एक सौ चालीस, 140, 100 और बहत्तर, ठीक है। 140 जो शैशवावस्था होती है उसमें धड़कन कितनी होती है प्रति मिनट? 140। उसके बाद बाल्यावस्था में कितनी होती है? तो 100, 100, 100, 100 धड़कन पर मिनट। उसके बाद आपका किशोरावस्था आते आते तक कितनी होती है? बहत्तर। तो सामान्य मनुष्य की जो धड़कन है, हृदय की धड़कन प्रति मिनट कितनी होती है? बहत्तर, बहत्तर बार पंप करता है, बहत्तर बार हृदय जो है धड़कता है। तो इसको याद रखिएगा, मांसपेशियों में 35% ग्रोथ होता है, मांसपेशियां विकसित हो जाती हैं, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़े, इसके बाद देखिए बाल्यावस्था में मानसिक विकास कैसा होता है, उसका दिमाग कैसे खुलता है, उसके दिमाग में कैसा परिवर्तन होता है। तो सबसे पहले देखिए सात वर्ष का बालक छोटी छोटी घटनाओं का उल्लेख करने लगता है। यदि बच्चा छः या सात साल का है तो वो जो घटनाएं उसके साथ घटित हुई हैं स्कूल में या फिर बाहर या दोस्तों के साथ, वो उसका छोटा छोटा थोड़ा थोड़ा आपका उल्लेख करने लगेगा, बताने लगेगा कि आज ऐसा हुआ, आज ऐसा हुआ। उसके बाद देखिए वस्तु की समानता और समानता में अंतर को समझने लगता है, ठीक है। कौ, कौन सी वस्तु कौन सी वस्तु कैसी है उसमें अंतर करने लगेगा, ठीक है। कौन सी भारी भा, भारी है आपका, कौन सी वस्तु हल्की है, उसमें अंतर करने लगेगा। वस्तु में क्या होता है, समानता और में और अंतर में सम, अंतर को समझने लगता है, वस्तु में क्या समानता है और क्या अंतर, ठीक है। कौन सी वस्तु गर्म है, कौन सी वस्तु ठंडी है, कौन सी काम की है, कौन सी नहीं है, ये समझने लगता है। उसके बाद देखिए आठ वर्ष का बालक जो है कहानी सुनने लगता है। कहानी जो है, कहानी बच्चों को बहुत पसंद आती है, ठीक है। किशोरावस्था जो सॉरी बाल्यावस्था जो है वो किस कहानी की एज भी कहा जाती है, कहानी उसको बहुत पसंद आती है, इसलिए और कहानी के माध्यम से बच्चे सीखते भी हैं, इसलिए नानी और दादी के पास बच्चों को रहना <laughs> चाहिए। और नानी और दादी का कर्तव्य है कि मोबाइल छोड़कर बच्चों को क्या सिखाना चाहिए, तो कहानी सुनाना चाहिए। कहानी बहुत सुनते हैं, बहुत इंटरेस्ट से सुनते हैं, ठीक है। अब कहानी के बदले मोबाइल पकड़ा दे रहे हैं आजकल, तो नहीं पकड़ाना। ये देखिए का आठ वर्ष का जो बालक है कहानी सुनने में वो रुचि दिखाता है। बच्चे जो होते हैं वो कहानी बहुत अच्छे, बहुत चाव से सुनते हैं और बहुत इंटरेस्ट लेकर वो उसको जीते हैं उस समय, ठीक। उसके बाद देखिए नौ वर्ष का बालक जो है समय, दिन, दिनांक, वर्ष को समझने लगता है, बताने लगता है। अगर बच्चों को आप घड़ी दे दें तो नौ वर्ष का जो बालक है वो एग्जैक्ट आपको समय बताने लगे। उससे पहले उसको दिक्कत होती है, डिजिटल वॉक दे, वॉच दे तो ठीक है, बट अगर कांटे वाली अगर घड़ी दे तो वो उसको दिक्कत होती है उसको समझने में, उसको बताने में। तो एग्जैक्ट अगर आप देखें तो नौ या आठ नौ साल का जो बालक है वो आपका समय, दिन, दिनांक को बताने लगेगा। दस वर्ष का बालक जो है द्रुत गति से पढ़ने लगता है, तेज तेज एकदम जोर जोर से पढ़ने लगेगा, ठीक है। वैसे छोटा बच्चा दोहराएगा मगर अच्छे से पढ़ना, अगर शुद्ध ऊंचा बिना ग्रामर ग्रामेटिकल मिस्टेक की अगर बात करें तो देखो आप दस वर्ष का बालक अच्छे से पढ़ेगा। तार्किक का निरीक्षण क्षमता विकसित होने लगती है, अभी विकसित हुई नहीं है, पूरी डेवलप नहीं है, स्टार्टिंग फेज में है, ठीक है। लॉजिकल जो चीज़ें हैं वो स्टार्ट करने लगा है, ठीक है। और जैसे जैसे किशोरावस्था आएगा वो अच्छे से सीख जाएगा, तो लॉजिकल चीज़ें जो है वो सीखने लगता है। उसके बाद देखिए ग्यारह वर्ष कठिन वर्ष शब्दों को समझने लगता है और तुलना करने लगता है। तुलना करने लगेगा कि मैं खराब, मैं अच्छा, वो अच्छा, ये खराब। तो याद रखिए तुलनात्मक गुण भी उसको विकसित हो जाता है किशोरावस्था में। बारह वर्ष के कारण स्थापित किया जिज्ञासा की प्रबल प्रवृत्ति होती है। देखिए जैसे मैंने अभी बताया था आपको कार्य कारण, पहले ही बता दिया है कार्य और कारण। अगर आप उससे कहोगे कि यहाँ पर ये नदी है इसमें कूद जाओ, तो वो नहीं कूदेगा, ठीक है, बोलेगा कि मैं डूब जाऊंगा, नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो कार्य क्यों किया जा रहा है उसका कारण जो है वो बताने लगेगा, वही मैंने पहले भी बताया था, अभी भी बता दे। तो कार्य कारण में स्पष्ट अंतर वो करना सीख जाता है, ओके। उसके बाद देखिए तो बाल्यावस्था में संवेग का विकास कैसा होता है, सामाजिक विकास, संवेग मतलब उसका दिमाग, मतलब संवेग मतलब इमोशंस के साथ क्या होता है। तो संवेगात्मक विकास देखिए तो संवेग पर नियंत्रण करना सीख लेता है, तीव्र से कमी हो जाती है। देखिए शैशवावस्था में संवेग तीव्र होते हैं, आप थोड़ा सा भी इधर उधर किए तो बच्चा रोना चालू, उसका संवेग सामने आ रहा है, ठीक है, आप कुछ भी करेंगे तो हंसना चालू, संवेगों पर उसका नियंत्रण नहीं होता है शैशवावस्था में, ठीक, याद रखिएगा शैशवावस्था में संवेग अनियंत्रित, शैशवावस्था में संवेग जो होते हैं नियंत्रित नहीं होते हैं, उसके बस में नहीं होते हैं, मगर जैसे ही वो बाल्यावस्था में आता है उसके संवेग क्या हो जाते हैं, नियंत्रित होने लगे। जो तीव्र संवेग होते हैं उसमें कमी आती है, जैसे उसका क्रोध है, प्रेम है, उसमें कमी आएगी, वो रिएक्शन जो है थोड़ा लेट देगा, बहुत थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है। मैंने बोला ना डांटेंगे मारेंगे तो भी क्या होगा, वो आपका संवेग जाहिर करेगा, नहीं तो सामान्य रूप से वो संवेग जाहिर नहीं करता है, छुपा कर रखता है। तो संवेग जो है नियंत्रण करना सीख जाता है। जीवन का अनोखा काल मैंने पहले ही बताया दिया था। बुद्धि का विकास होने लगता है, साथ में द्वेष की भावना विकसित होती है, भाई बहन में लड़ाई होती है, द्वेष लड़ाई एकदम एकदम दुश्मन जैसे हो जाएगा, ठीक है। कभी कभी अगर पिताजी और मम्मी जी मारे तो वो रूस जाता है, मतलब फूल जाते हैं, गुस्सा आ जाते हैं, खाना नहीं खाते, वैसे वाला सीन आ जाएगा, ठीक है, ठीक। तो याद रखिएगा द्वेष की भावना आने लगती है, इच्छा की पूर्ति न होने पर निराशा उत्पन्न होती है, ये इंपॉर्टेंट। इसीलिए बच्चों की कई बार बाल्यावस्था में कई उनकी जो नाजायज डिमांड है उसको भी पूरा कर दिया जाता है। बच्चों की निराशा होती है अगर वो चाहते जो है वो नहीं होता है, ठीक है। इसलिए देखना बहुत लाड प्यार से बच्चे रहते हैं बाल्यावस्था में। देखिए इस तीन तीन को थोड़ा समझ लेते हैं। शैशवावस्था में जो बच्चा होता है उसको ना वर्तमान का भय होता है कि वर्तमान में उसके साथ क्या होगा, ठीक है। वर्तमान में उसको मान लीजिए आपने कुछ कर दिया, डांट दिया, मार दिया, चिमट दिया, ठीक है, खाना नहीं दिया, तो क्या होगा, दूसरे दूसरे को तो दूसरा कोई गोदी ले लिया, तो वर्तमान का भय रहता है शैशवावस्था में। बाल्यावस्था में असफलता का भय होता है उसको, असफल हो जाऊंगा, ठीक है, यहाँ पर दौड़ूंगा तो असफल हो जाऊंगा, ये नहीं होगा, नहीं होगा तो आपका मान लीजिए किसी में पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया खेल वगैरह में और असफल हो जाऊंगा, क्या होगा, असफल हो जाए, असफल होने का बहुत डर होता है। मान लीजिए कंचा खेल रहा है, असफल हो गया, बहुत दुखी रहेगा, तो असफलता का डर होता है बाल्यावस्था में। और जैसे ही किशोरावस्था आता है, ठीक है, किशोरावस्था में भविष्य का डर होने लगता है, अरे हमारा सिलेक्शन नहीं होगा तो कैसे होगा, आईआईटी नहीं जाएंगे तो क्या होगा, उसके बाद आपका ये आपका नीट वाला नहीं निकलेगा तो कैसे होगा, पीएमटी वाला कैसे होगा। तो भविष्य का डर सताने लगता है कि इसके बाद क्या, इसके बाद क्या, भविष्य कहाँ पर है। तो भविष्य का डर कहाँ होता है, शैशवावस्था। बाल्यावस्था को बच्चा को लेना देना भविष्य क्या होगा, ठीक है, बाल्यावस्था में क्या होगा, उसको असफल असफल बस मत हूँ, ठीक है, तो असफल नहीं हो। मान लीजिए किसी पिताजी या मम्मी को पेरेंट्स को क्या कर रहा है, फुसला रहा है कि मेरे को चॉकलेट दिला दीजिए, मेरे को गाड़ी दिला दीजिए, और एकदम ना हो जाए तो असफल हो गया अपनी बात रखने में, तो उसको दुख होगा। तो याद रखिए असफलता का भय कहाँ होता है, बाल्यावस्था में। और शैशवावस्था में याद रखिएगा कैसा होता है, उसको वर्तमान का भय होता है, वर्तमान से वो डरता है, ठीक है, वर्तमान में उसके साथ कुछ घटित मत हो जाए। तो ये तीन बातों को आप याद रखेंगे। साथ साथ देखें तो उसके आगे बढ़ते हैं। संवेगात्मक बाल्यावस्था में सामाजिक विकास कैसा होता है, तो मैंने पहले बताया कैसा अवस्था है, समूह और टोली की अवस्था है, बहुमुखता आने लगती है, यानी बहिर्मुखीता आने लगती है, वो एक्सपोज करता है अपने आप को, टोली में एक्सपोज करता है। उसके बाद देखिए नकारात्मक मन आरंभ होना चालू हो जाता है। नकारात्मक मन कहने का मतलब है चोरी हो गया, झूठ बोलना हो गया, ठीक है, बातों को छिपाना हो गया, ठीक है, तो ये नकारात्मक मन के, मन के संकेत है। कैसा मन है, नकारात्मक। कैसा मन का विकास होता है, तो नकारात्मक मन का विकास होता है, ठीक है। समलैंगिकता की भावना आती है, जैसे मैंने बोला समलैंगिकता, बालक स्वयं मित्र का चयन करता है, या बालक और बालिका स्वयं अपने अपने मित्र बनाते हैं, बालक बालक को बनाएगा, बालिका बालिका को बनाएगी। साथ साथ प्रशासनिक, प्रशा, प्रशासनिक प्राप्ति हेतु, अच्छा प्रशंसा है ये, प्रशंसा प्राप्ति, प्रशंसा प्राप्ति हेतु आतुर रहता है वो बालक, ठीक है, याद रखिएगा प्रशंसा प्राप्ति हेतु क्या होता है, तीव्र इच्छा रखता है, आतुर रहता है, उसको उसको बस चाहिए कि मेरे को लोग क्या करें, तारीफ करें, ठीक है, कुछ भी हो जाए तो तारीफ हो, तो प्रशंसा प्राप्ति करें। इस असफल, ये बोले ना, असफल नहीं होना चाहता, प्रयास ही इसलिए करता है ताकि असफल ना हो, किसी में पार्टिसिपेट करता है कि लोग मेरी प्रशंसा करें, तो प्रशंसा प्राप्ति की इच्छा कहाँ होती है, बाल्यावस्था में होती है। हालांकि वैसे सभी उम्र में होती है, बट ज़्यादा तीव्र अगर बात करें तो वो कहाँ होगी, बाल्यावस्था में होगी, तो थोड़ा इसको भी याद रखिएगा। उसके बाद देखिए पूर्व किशोरावस्था, अच्छा उसके बाद देखते हैं हम लोग इसी के बाद, अब हम बाल्यावस्था के बाद देखते हैं किशोरावस्था, जो हमारा आखिरी जो चरण है किशोरावस्था। किशोरावस्था देखिए, किशोरावस्था जो 12 से चालू होता है 18 या आपका 13 से 19, तो 12 से 18 आप मान लीजिए। उसके पहले देखिए पूर्व किशोरावस्था, ठीक, 13 से 16, और उसके बाद उत्तर किशोरावस्था 16 से 18, इसको भी याद रखेंगे, इसको भी कभी आप पूछ लेता है। किशोरावस्था कैसा है, अब किशोरावस्था कैसा हो गया, तो 12 से लेकर जब 18 साल का जो बच्चा हुआ वो किशोरावस्था में प्रवेश किया। अब जो चीज़ें हैं वो थोड़ी बदल जाएंगी। अब क्या होगा देखिए, उलझन की अवस्था, इसका उपनाम है, उपनाम क्या है, उपनाम क्या है, तो देखिए उलझन की अवस्था, दुखी अवस्था, संवेगात्मक परिवर्तन की अवस्था, तीनों समझ लेते हैं। देखिए सबसे पहले उलझन की अवस्था, मैंने कहा आपको कि जैसे एक बालक किशोरावस्था में प्रवेश किया तो प्रवेश किया तो उसको भविष्य का डर होने लगता है कि भविष्य में मेरे साथ क्या होगा, ठीक है, तो भविष्य का डर होता है, तो भविष्य के डर के लिए उलझन होता है कि मैं क्या करूं, ठीक है, यहाँ पर ऐसे करूंगा तो कैसे होगा, तो उलझन उलझन में रहता है कि यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पर क्या हो सकता है, ठीक है, आपका मैथ्स लूँ, साइंस लूँ, ये सब चीज़ें आने लगती हैं उसके मन में, ठीक है। तो याद रखिएगा उलझन की अवस्था है, ठीक है, दुखी अवस्था है, वो दुखी रहेगा, वो ना चाहते हुए भी दुखी रहता है, ठीक है, अपने बहुत सारे सर्कल्स होते हैं उसके, उसमें क्या होता है वो फंस जाता है और वो दुखी रहता है। संवेग परिवर्तन होता है, संवेग परिवर्तन मैंने पहले बताया, शैशवावस्था में जो होती है संवेग उसका दूसरा होता है, बाल्यावस्था में संवेग दूसरा, और आपका किशोरावस्था में संवेग में उसके परिवर्तन होता है, पूरा स्पष्ट रूप से संवेग परिवर्तन परिवर्तन दिखता है। आगे समझते हैं क्या क्या परिवर्तन होता है, ठीक है। जैसे ग्रुप के प्रति अलग संवेग होगा, दोस्तों के प्रति अलग संवेग होगा, यौन आपका संवेग अलग होगा, तो सारे संवेग में इसमें परिवर्तन कहाँ देखा जाता है, किशोरावस्था में देखा जाता है। देखिए तो इसी को ना, इस किशोरावस्था को बसंत ऋतु भी कहते हैं। स्वर्ण काल की, स्वर्ण काल तीव्र विकास होता है, देखो ये ऐसे अलग है, स्वर्ण काल भी कहते हैं। जो किशोरावस्था है इसको जीवन का स्वर्ण काल कहते हैं, याद रखिएगा। जीवन का अनोखा काल बाल्यावस्था, ठीक है, जीवन का स्वर्ण काल, स्वर्ण काल किसको कहेंगे, किशोरावस्था को। बहुत ही अच्छा एज माना जाता है किशोरावस्था, बच्चे बहुत खुश होते हैं, ठीक है, साथ साथ दुखी भी होते हैं, उलझन में भी रहते हैं, सारी चीज़ों को वो क्या कहते हैं उस समय महसूस करते हैं, इसलिए स्वर्ण काल कहते हैं, ठीक है। जीवन के हर पहलू को वो उस समय फील करते हैं, दुख भी होते हैं, सुख भी होते हैं, सुखी भी होते हैं, तो स्वर्ण काल कहते हैं। बसंत ऋतु, बसंत ऋतु आप जैसे जानते हैं, बसंत ऋतु में क्या होता है, गर्मी भी पड़ती है, ठंडी भी पड़ती है, बरसात भी हो जाता है, तो बसंत ऋतु जैसी होती है वैसी ही ये जीवन काल है, स्वर्ण काल इसी तरह का है। दुखी भी होगा, बहुत सुखी भी होगा, कभी कभी बहुत उल्लास रहेगा, बहुत खुश रहेगा, संवेग संवेगात्मक रूप से भी बहुत खुश रहेगा, कभी कभी बहुत नाराज भी रहेगा, तो ये याद रखेगा, इसीलिए इसको स्वर्ण काल कहते हैं और बसंत ऋतु का काल कहते हैं। तीव्र विकास होता है, ठीक है, विकास कैसा होगा, एकदम तेजी से होगा उसका, ठीक है, शारीरिक विकास बोल दीजिए, मानसिक विकास बोल दीजिए, शारीरिक विकास बोल दीजिए, ठीक है, आपका यौन लक्षण भी दिखने लगते हैं, तो याद रखिएगा तीव्र विकास होता है शैशवावस्था, शैशवावस्था में सबसे तेज, फिर बाल्यावस्था में कम और किशोरावस्था में फिर से तेज हो जाता है, ठीक है। उसके देखिए स्टेनली हॉल क्या बोलते हैं कि किशोरावस्था प्रबल दबाव, तनाव, तूफान और संघर्ष की अवस्था है। प्रबल दबाव होता है, तनाव होता है, संघर्ष होता है, ठीक है, तो ये कौन कहा है, स्टेनली हॉल ने कहा है। किशोरावस्था में शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास अचानक होता है, ये भी याद रखिएगा। किशोरावस्था बच्चा, बच्चे कभी कभी देखिएगा अचानक से बढ़ जाते हैं, एकदम अचानक से लंबाई बढ़ जाती है, तो वो जो आप देख रहे हैं ना अचानक से बढ़ना, वो किसमें होता है, किशोरावस्था में होता है। किल प्रैक्टिस क्या बोलते हैं, किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल होता है, याद रखिएगा। किल प्रैक्टिस, ये किल है, ठीक है, तो किल कर रहे हैं तो याद रखिएगा कठिन काल कौन बोल रहा है, किल प्रैक्टिस, ठीक है, तो किल प्रैक्टिस कौन क्या बोल रहे हैं, किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल होता है, ये पहला। दूसरा अवस्था वेलेंटाइन क्या बोल रहा है, यह अपराध की एक नाजुक अवस्था है। वेलेंटाइन बोलते हैं अगर इस समय अपराध की प्रवृत्ति आ गई तो वो फिर उसके जीवन भर रहती है, तो अपराध की नाजुक अवस्था किसने कहा है, तो याद रखिएगा वेलेंटाइन जी का वक्तव्य है। व्यक्तिगत एवं घनिष्ठ मित्र, देखो व्यक्ति और व्यक्तिगत और घनिष्ठ मित्रता किशोरावस्था की प्रमुख विशेषता है। लोगों से इतना ज़्यादा घनिष्ठ हो जाता है कि उसी समय बच्चे बहक भी जाते हैं, घर द्वार छोड़ने को तैयार हो जाते हैं। आप लोगों ने बहुत सारे ऐसी चीज़ें सुनी होंगी, देखी भी होंगी आस पड़ोस में। ये जो अवस्था होती है घनिष्ठ मित्रता की होती है, इमोशनल बहुत जल्दी बॉन्डिंग हो जाता है इस अवस्था में, और इस समय क्या होता है, ये जो किशोरावस्था है इसीलिए इसको नाजुक अवस्था भी कहते हैं। ओके, तो याद रखिएगा नाजुक अवस्था बोलने का यही तनाव आपका दबाव का होता है, तनाव का होता है, नाजुक अवस्था भी बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो है घनिष्ठ मित्र बनाने की अवस्था भी यही है।
इसके बाद देखो तो थोड़ा सा विशेषता क्या है, लंबाई व विकास में तीव्र विकास होता है। लंबाई वगैरह जो और जो अभिवृद्धि है उसमें तेजी से विकास होता है उसका। पहले बाल्यावस्था में रुका और आपका किशोरावस्था में और तेज हो गया। उसके बाद मानसिक शक्तियों का तीव्र विकास, ठीक है, मानसिक जो शक्तियां हैं उसका तीव्र विकास होता है। साथ साथ संवेग प्रबल और दिखने को मिलते हैं। संवेग जो होता है, इमोशंस जो होते हैं स्ट्रांग हो जाए उसके, ठीक है, तभी तो घर से लोग भागने के लिए तैयार होते हैं। वो जो छोटा जो काल होता है ना, वो क्या हो जाता है आपका संवेगात्मक प्रबलता को दिखाता है, ठीक है। आप ऐसा समझो ना जी, निब्बा निब्बी वाला, ठीक है, तो ये आ जाएगा संवेगों का प्रबल होना। मन एवं मस्तिष्क पुनः चंचल हो जाता है, याद रखिएगा, मन और मस्तिष्क बाल्यावस्था में सुसुप्त अवस्था में चले जाते हैं और किशोरावस्था जैसे ही आता है ये वापस से फिर क्या होते हैं, जागृत होते हैं और थोड़ा तेज जागृत होते हैं, ज़्यादा जागृत हो जाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, मन और मस्तिष्क पुनः चंचल हो जाते हैं, चंचलता थोड़ी सी बढ़ जाती है। पहले बाल्यावस्था में थोड़ी सी कम हुई थी चंचलता, तो स्फूर्ति रहती है, चंचलता कम हो जाती है, और उसके बाद फिर क्या होता है, किशोरावस्था में चंचलता फिर से आ जाती है, ठीक है, मानसिक रूप से भी और शारीरिक रूप से भी। उसके बाद देखिए, यौन ऊर्जा सक्रिय हो जाती है, विषम लिंग के प्रति आकर्षण होता है, ठीक है, अपोजिट जेंडर के प्रति क्या होगा, आकर्षण की भावना आने लगती है, यौन ऊर्जा क्या होती है इसमें बहुत तीव्र हो जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए, दिवा स्वप्न, कल्पना तरंग देखने लगता है। दिव्या स्वप्न कहने का मतलब है सपने, मन में जा आँख खोल के जो सपने देखते हैं ना, वैसा वाला सपना समझ लीजिए। कभी कभी हम सोए नहीं होते हैं और सोचते रहते हैं कि ऐसे हो जाएगा, ठीक है, तो ये बन जाएंगे, तो गुरुजी बन जाएंगे, तो उसके बाद ऐसे होगा, तो वैसे होगा, ठीक है। तो ये सब जो चीज़ें हैं दिव्य स्वप्न कहलाती है, यानी खुली आंख से दिखने वाले सपने जो है वो करने लगता है और ये जो है उसके मन में तरंग वरंग उत्पन्न होने लगती है। और ये जो अवस्था है कब से चालू होती है, किशोरावस्था से ही चालू होती है। वो सोचने लगेगा, ठीक है, आँख खोल के सोचने लगेगा, आँख बंद भी किया, सोया नहीं है फिर भी वो सोचने लगेगा। आज अभी भी किशोरावस्था की बात ना करें, और भी प्रौढ़ावस्था और जो युवावस्था जो है इसमें भी ये सामान्य बात है, ठीक है। तो ये चालू कहाँ से होती है, मैं ये कहना चाहता हूँ, ये चालू कहाँ से होती है, किशोरावस्था से। इससे पहले बाल्यावस्था में ये चरण नहीं आया था, बच्चे जो है उतना वो क्या कर रहे थे, खुली आंख से सपने नहीं देख पा रहे थे, ठीक है, कि ये होगा तो ये होगा, क्योंकि इसमें भविष्य का चिंता है ना, तो भविष्य को सोचने लगता है, ओके। याद रखिएगा, समूह में घनिष्ठता आती है, मैंने पहले बताया, स्वतंत्रता की भावना, त्याग, बलिदान और परोपकार की सेवा की भावना आती है। देखिए ये जो अवस्था है इसीलिए नाजुक है क्योंकि इसमें स्वतंत्र, उसमें बच्चा इंडिपेंडेंट हो जाएगा पूरी तरह से, क्या हो जाएगा, स्वतंत्र हो जाएगा। त्याग की भावना आएगी उसको, त्याग के प्रति त्याग, क्या त्याग करना चाहेगा, त्याग कर सकता है, बलिदान की भावना आएगी। इसी में बच्चे जो होते हैं मोटिवेट होते हैं और कहीं देश सेवा के लिए, कहीं डिफेंस के लिए, कहीं और के लिए जाने के लिए तत्पर होते हैं। त्याग की परोपकार की भावना भी आती है इसमें, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेतृत्व की भावना आती है, स्वाभिमान की भावना आती है। अच्छा, नेतृत्व के बारे में पूछा हुआ है, नेतृत्व, नेतृत्व यानी लीडरशिप, लीडरशिप क्वालिटी जो है वो कब आती है, तो लीडरशिप क्वालिटी जो है आपका शैशवावस्था में आती है, ठीक है, याद रखिएगा, सॉरी शैशवावस्था में, किशोरावस्था में आती है, ठीक है, किशोरावस्था में आती है। नेतृत्व की भावना, स्वाभिमान, ईश्वर की सत्ता को स्वीकार कब करता है, तो किशोरावस्था का ही में करता है, यानी भगवान के प्रति आस्था रखेगा कि नहीं रखेगा, ये जो डिसाइड है ये कब होता है, तो किशोरावस्था में होता है।
बाल्यावस्था में बच्चों को अगर हाथ जोड़ा दोगे तो हाथ जोड़ लेगा, शैशवावस्था में तो उसको समझ में नहीं आ रहा क्या हो रहा है, ठीक है। मगर जैसे ही वो किशोरावस्था में पहुंचा तो किशोरावस्था का जो बालक है वो क्या करेगा, वो समझकर भगवान की सत्ता को स्वीकार करता है, भगवान के के प्रति जो है वो आदर भाव से देखता है। तो याद रखिएगा जो ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करता कब है, तो ये कब करता है, तो किशोरावस्था में करता है, ठीक है। इसके आगे देखिए शारीरिक विकास, शारीरिक विकास देखिए दो सौ छह हड्डियां आ जाती है। देखो तो यहीं पर मैं क्लियर और कर देता हूँ। शैशवावस्था, शैशवावस्था पूरा नहीं लिखना था, देखिए शैशवावस्था, फिर एक आ गया आपका बाल्यावस्था, और लास्ट में आ गया कौन सा आ गया, किशोरावस्था। तीनों को आप याद रखिएगा। शैशवावस्था में हड्डियां कितनी थी, तो दो सौ सत्तर से, सॉरी कितना था, दो सौ, ठीक, दो सौ सत्तर, यही कर देते हैं। शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, ठीक, दो सौ सत्तर, तीन सौ पचास और आपका दो सौ छः, ठीक है, याद रखिएगा। दो सौ सत्तर शैशवावस्था में हड्डियों की संख्या दो सौ सत्तर, फिर इसमें बाल्यावस्था में तीन सौ पचास और फिर किशोरावस्था में आते आते तक हड्डियां कितनी हो जाती हैं, दो सौ छः हड्डियां हो जाती हैं। तो थोड़ा इसको भी याद रखेंगे। देखिए दो सौ सत्तर, उसके बाद आपका तीन सौ, तीन सौ पचास और दो सौ छः है ये छः, ठीक है, तीन सौ छः, दो सौ छः सॉरी। तो किशोरावस्था में जो है हड्डियों की संख्या कितनी हो जाए, दो सौ छः, और ये परमानेंट हो जाती है। तो तीन हड्डियां याद रखनी है, दो सौ, दो सौ सत्तर, तीन सौ पचास और दो सौ छः। यहीं पर आप याद रख लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। एक सौ चालीस, सौ और बहत्तर, ये हृदय की धड़कन है, ठीक है, एक सौ चालीस, सौ और बहत्तर। तो हड्डियां भी हो गई और आपका धड़कन भी हो गया, तो थोड़ा अच्छे से याद रखें, एक ही जगह आप टेबल बना लेना, ठीक है। आपका जनन अंग जो होता है, जनन अंग जो होता है विकसित हो जाता है, ठीक है। शारीरिक जो है आपका जनन अंग जो है थायराइड की जो थायराइड ग्रंथि है जो पुरुषों में, वो क्या हो जाती है, विकसित हो जाती है, जिससे बच्चों की आवाज़ जो होती है फट जाती है। तो याद रखिएगा ये थायराइड ग्रंथि विकास होती है, जननांगों का विकास होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये मानसिक विकास क्या होता है, तो देखो मानसिक विकास भी हो जाता है। क्रो एंड क्रो क्या बोलते हैं, सोलह साल का जो बच्चा होता है उसका पूर्णतः मानसिक विकास हो जाता है, ठीक है। वाटसन भी यही बोलते हैं। क्रो एंड को, क्रो एंड को का मानना है कि सोलह साल का बच्चा अगर हो गया तो उसका मानसिक विकास पूरी तरह से हो गया, अब उसका मानसिक विकास यहाँ से नहीं होता है, बाकी अब उसकी इच्छा पे है वो उसको कितना डेवलप कर सकता है। बट अगर एज अ नेचुरल अगर देखा जाए तो सोलह साल का बच्चा पूर्णतः मानसिक विकसित होता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा आपको याद रखना है, बन जाएगा। इसके बाद देखिए अब सीधा सीधा यहीं तक देखते हैं।
ठीक, देखिए ये हमारा हो गया बाल्यावस्था और किशोरावस्था। अगले वीडियो में हम लोग जो बाल्या जो बाल विकास है इसमें जो आपके सिद्धांत दिए थे, जैसे जीन पियाजे का सिद्धांत है और जो सिद्धांत है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, तो वो भी क्लास बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। आज के लिए इतना ही रखते हैं, उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा। अगर कुछ दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।